हे एवरीवन, आज हम बनाएँगे आलू मटर की बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी सब्ज़ी। तो सबसे पहले आलू को इस तरह से लंबे पीस में काट लेना है, इसे धोकर इसका पानी बिल्कुल अलग निकाल लें, बिल्कुल भी पानी ना रहे। और मटर को भी धोकर छन्नी में रख दें ताकि पानी इसका निकल जाए। अब दो चम्मच तेल लेंगे और आलू को इसमें डालेंगे। आलू को इस तरह से फ्राई करने से ना सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। मटर भी डाल देंगे और पाँच से आठ मिनट इसे इसी तरह खुले में मीडियम फ्लेम पर भूनना है। ऊपर से थोड़ा सा नमक डाल देंगे ताकि जल्दी से सब्ज़ी भुन जाए। बहुत ज़्यादा इसे हमें पकाना नहीं है, बस पाँच से आठ मिनट बस मीडियम फ्लेम पर अच्छे से इस तरह से भून जाना है ताकि इसका थोड़ा सा ना जो कच्चापन है निकल जाता है और बहुत बढ़िया सब्ज़ी इस तरह से बनती है। ट्राई ज़रूर करें। तो ये देखिए मटर और आलू भुन चुका है। अब हम क्या करेंगे, कुकर लेंगे, कुकर में डालेंगे सरसों का तेल। सरसों के तेल में सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। तो तीन से चार चम्मच तेल लेंगे, इसमें डालेंगे जीरा, प्याज डालेंगे। चार प्याज मैंने लिए हैं, पतला काट लेना है बारीक, और इसे भी भून लेंगे। लाल मिर्चा डालेंगे, लाल मिर्चा की जगह आप हरा मिर्चा भी डाल सकते हैं। और कुछ देर इसे भून जाने दें। तो गैस का फ्लेम अभी मैंने ना मीडियम ही रखा है। ये देखिए कुछ देर प्याज इस तरह से ना हल्का पिंकिश कलर का हो जाएगा तो भून लेंगे। जैसे ही प्याज का कलर चेंज हो जाए इसमें डालेंगे मसाले। मसाले में हल्दी लिया है मैंने एक चम्मच, सब्जी मसाला लेंगे एक चम्मच, और थोड़ा सा मैंने इसमें गरम मसाला डाला है। टमाटर डाल देंगे तीन, खट्टे टमाटर हैं तो बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। ऊपर से डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार। नमक हमने थोड़ा सा सब्जी में पहले भी डाला था तो नमक को ना टेस्ट के अनुसार ही डालें, बहुत ज़्यादा ना डालें। अब इसे ढककर पका लेंगे जब तक कि मसालों में से तेल अलग ना हो जाए। जैसे मसालों में से ही तेल अलग हो जाए देख सकते हैं, उसमें डाल देंगे गाजर और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गाजर से सब्जी का कलर भी बहुत अच्छा आता है और बच्चे जो है ना गाजर कच्चा खाना पसंद नहीं करते हैं। स्पेशली मेरा बेटा तो गाजर वैसे पसंद नहीं करता, लेकिन गाजर का हलवा और गाजर को सब्जी में डाल दो तो खा लेता है। तो आप लोग भी अगर बच्चे गाजर नहीं खाते हैं तो इस तरह से सब्जियों में डाल सकते हैं। और इसकी जो आ, मिक्स सब्जी सूखी वाली बनती है आलू गोभी मटर की, उसमें भी गाजर को ज़रूर डालें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है, फ्लेवर एनहेंस हो जाता है। तो अब साथ में आलू मटर जो हमने फ्राई किए थे ना थोड़े से, उसे भी डाल देंगे और इसे ना कुछ देर भून लेंगे ढककर। अब गैस का फ्लेम हमें लो रखना है, ढककर दो तीन मिनट भून लें ताकि सब्जी में जो मसाले हैं अच्छे से लग जाए। अब इसमें हमें क्या करना है, गर्म पानी डालना है। ठंडा पानी का यूज़ ना करें, गर्म पानी डालें जितना हमें ग्रेवी चाहिए तो उस अकॉर्डिंग इसमें हम गर्म पानी डालेंगे। क्योंकि मैं इसे बना रही हूँ राइस के लिए तो थोड़ा सा मैं इसमें तरी वाला बना रही हूँ ये ग्रेवी। इस तरह से ना बहुत अच्छी बनती है आलू मटर की सब्ज़ी। तो गर्म पानी डाल देंगे और ऊपर से डाल देंगे एक चम्मच घी। घी से सब्ज़ी का टेस्ट और भी अच्छा आ जाता है। तो अब इसे ढककर कम से कम तीन से चार सीटी लगाना है लो फ्लेम पर। अब इसे हमें लो फ्लेम पर ही पकाना है। बहुत अच्छी सी सब्ज़ी बनकर तैयार होगी, बहुत गाढ़ी। साथ में मैंने राइस भी रख दिया है ताकि दोनों चीज़ जल्द एक साथ बन जाए। अब ये देखिए, तीन से चार सीटी हो चुके हैं कुकर के। तो अब इसको अपने आप खुलने देंगे। और ये देखिए सब्ज़ी का कलर कितना अच्छा आया है, कितना कलरफुल लग रहा है। बच्चे ना इसे खूब अच्छे से खाते हैं, तो ट्राई ज़रूर करें। तो बहुत अच्छी सब्ज़ी बनी है। आलू को थोड़ा इस तरह से ना करची से मैश कर लेंगे ताकि सब्ज़ी और गाढ़ी हो जाए, ग्रेवी और अच्छी थिक हो जाए। तो इस तरह से ये देखिए सब्ज़ी का जो टेक्सचर है वो भी अच्छा लगता है और खाने में बहुत अच्छी लगती है इस तरह से। तो दिन के लंच में आप इसे बना सकते हैं। अगर डेली दाल खाकर बोर हो गए हैं तो इस तरह से आलू मटर और गाजर की सब्ज़ी बनाएँ और राइस के साथ तो सच में यकीन माने बहुत अच्छा लगता है खाने में, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें। Thank you for watching, bye bye.